हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप सब। CUET का एप्लीकेशन फॉर्म फिल करते टाइम आप लोगों के माइंड में आ रहा होगा कि मेरे लिए कौन से बेस्ट डोमेन है जिनको मैं सिलेक्ट करके मैक्सिमम यूनिवर्सिटीज़ के अंदर एलिजिबल बन सकता हूं। तो यहाँ पे जो सबसे बेस्ट सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन होता है वो है आप लोगों का लैंग्वेज तीन डोमेन प्लस जनरल टेस्ट। इससे आप मैक्सिमम कोर्सेज के अंदर delhi university के अंदर भी एलिजिबल हो जाते हैं। एक एग्जाम्पल के तौर पर मैं इसे और अच्छे से डिफाइन करता हूँ। एक कोर्स है delhi university का जिसके अंदर आपसे डिमांड करी जा रही है इंग्लिश प्लस जनरल टेस्ट की, और सेम कोर्स के अंदर दूसरा कॉम्बिनेशन आप लोगों से मांगा जा रहा है इंग्लिश प्लस तीन डोमेन का। अब यहाँ पे क्या होता है कि आपने जनरल टेस्ट भी दिया है, आपने लैंग्वेज भी दिया है और तीन डोमेन भी दिया है। delhi university उस स्कोर को कंसिडर कर लेगी जिसका कॉम्बिनेशन का मार्क्स आप लोगों को ज़्यादा बन रहा है। अगर आपका इंग्लिश प्लस जीटी में ज़्यादा मार्क्स बन रहे हैं तो उस स्कोर को ले लिया जाएगा। अगर इंग्लिश प्लस तीन डोमेन में आपके जो बेस्ट ऑफ सब्जेक्ट है उनका अच्छा कॉम्बिनेशन बन रहा है तो उसका मेरिट जो है काउंट कर लिया जाएगा। इससे आप लोगों की प्रोबेबिलिटी बन जाती है एडमिशन लेने की। अरे इंग्लिश प्लस जनरल टेस्ट तो ऑलमोस्ट हर एक यूनिवर्सिटी के अंदर प्रोफेशनल कोर्सेज के अंदर मांगा ही जा रहा है। सो डोमेन के साथ साथ अगर आप जनरल टेस्ट भी देते हैं, कुल मिला के बात यह है कि लैंग्वेज प्लस तीन डोमेन प्लस जनरल टेस्ट आप सभी यूनिवर्सिटी में अप्लाई करने के लिए एलिजिबल बन जाएंगे। लेकिन वहाँ की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया एक बार आप चेक कर लेना कि जिन सब्जेक्ट्स की उन्होंने डिमांड करी है वो आपके पास क्लास ट्वेल्थ में है या नहीं। Thank you so much.